नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RKTRADING। दोस्तों तारीख है 7 मई 2020 और यहां पर एक STOCKS FATAFAT वाले सेक्शन में एक स्टॉक्स लेकर आया हूं। उस स्टॉक्स की डिटेल एनालिसिस यहां पे करेंगे। पहले स्टॉक का नाम बता दूं, BEML limited stocks है जिसको मैंने STOCKS FATAFAT वाले सेक्शन में रखा है। कल मैंने एक स्टॉक्स दिया था अपने बाजार हाट न्यूज़ चैनल, जो मेरा नया चैनल है, वहाँ पे कैरियर पॉइंट का। तो आपने देखा होगा कैरियर पॉइंट का आज मूवमेंट क्या ज़बरदस्त मूवमेंट आया है। तो ऐसे मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ पहले कैरियर पॉइंट का मूवमेंट। आप देखें क्या ज़बरदस्त मूवमेंट, मैं 178 तक का इसने हाई लगा दिया, 177.40 का। मैंने 165 के ऊपर बाय दिया था, 177 तक का हाई लगा दिया। फर्स्ट टारगेट मेरा 180 का था, तो वहीं से लगभग ढाई रुपये नीचे रह गया, अदरवाइज फर्स्ट टारगेट लगभग लगभग डन था। तो उसी कंडीशन में मैंने BEML को सेलेक्ट किया हुआ है दोस्तों, और BEML की यहाँ डिटेल एनालिसिस कर लेते हैं हम लोग कि किस लेवल पे हम लोगों को BEML को बाय करना है। तो चलिए, ये BEML का चार्ट है, डेली का चार्ट है, आप देख रहे हैं। अब ये देखिए BEML का जो ये चार्ट है, डेली का चार्ट है, और डेली के चार्ट पे सबसे पहले ये देखिए, वीडियो पूरी देखिए, समझ में आ जाएगा। ये पहली कैंडल जो आप देख रहे हैं, ये तारीख है पाँच पंद्रह अप्रैल 2020 की ये कैंडल है, 15 अप्रैल 2020। और उस कैंडल के बाद सबसे पहले तो इसने एक रेजिस्टेंस बनाया था, वो रेजिस्टेंस मैं यहाँ पे आपको ड्रॉ कर दूं, वो रेजिस्टेंस लेवल पाँच सौ संतानवे यानी 600 का राउंड फिगर में आप ले सकते हैं रेजिस्टेंस। अब देखिए उस रेजिस्टेंस लेवल को इसने कितना बेहतरीन तरीके से, बेहतरीन बोल सकता हूँ है ना, बेहतरीन तरीके से वो रेजिस्टेंस लेवल को इसने यहाँ से क्या ब्रेक किया, गैप अप करके, है ना, गैप अप करके किया, और अगले दिन भी काफ़ी हाई गया, बहुत हाई गया और अच्छा प्रॉफिट देके यहाँ पे गया। लेकिन अब उसी रजिस्टर, उसी कैंडल के बाद, उस कैंडल के बाद अगले दिन से ये क्या किया, एक तरह के चैनल में फंस गया। ठीक है, आप देख रहे हैं अपर लोअर फिर अपर फिर लोअर, इस तरह के चैनल को ये बनाता हुआ नीचे की साइड में आया। लेकिन आपको ये चीजें भी ध्यान रखना है दोस्तों कि यहाँ जो रेजिस्टेंस था वो छह सौ रुपये का था, ठीक है, अराउंड। और अभी जो स्टॉक्स जो ट्रेड कर रहा है इस प्राइस चैनल के अंदर में आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं इसी रेंज में और प्राइस के पास में ये अपने आप को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। अगर मैं आज का हाई की बात करूं तो आज का हाई इसने 592 का लगाया, आप देख पा रहे हैं हाई आज कितना लगाया 592, यानी कि अपना पुराना रेजिस्टेंस जो 600 का था उसको कहीं ना कहीं इसने क्लेम करने की कोशिश किया है। ये आप यहाँ पे क्लियर कट देख पा रहे हैं। अब जब क्लियर कट ये चीजें हैं कि छः पाँच सौ बिरानवे हाई लगा दिया और 600 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है उसको वो क्लेम करने की कोशिश कर रहा है, और आज का क्लोजिंग किया है 581, तो हाई और लो के पास, क्लोज के पास बिल्कुल 10 पॉइंट का डिफरेंस आ रहा है, जो कि ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है। और वॉल्यूम को अगर आप देखें ध्यान से, अगर आप वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम भी इसने ज़बरदस्त क्रिएट किया हुआ है। आप देखिए इतना वॉल्यूम आप इसको कुछ दिन पहले देखा होगा, आप देखिए वॉल्यूम का भी ब्रेकआउट हुआ है ना, काफ़ी ज़बरदस्त वॉल्यूम का ब्रेकआउट है। साथ ही वॉल्यूम के ब्रेकआउट होने के साथ साथ ये जो प्राइस चैनल में ये ट्रेड कर रहा है ये बंदा, उसका भी ये ब्रेकआउट दिया। आप देखिए यहाँ पे एक प्राइस चैनल है, ये आपको रेजिस्टेंस लेता हुआ दिख रहा है। अगर ये ब्रेकआउट करता है इसके ऊपर, जो कि 600 का अगेन बता रहा हूँ, क्या 600 का, इस कैंडल का हाई कितने का आ रहा है, 603 रुपए का। तो 600 से लेके 605 हम लोग लेंगे, वो हमारा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस आ रहा है। 600 से लेके 605 तक का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है। अब इस रेजिस्टेंस जोन के नीचे जब तक है तो हमें BEML में कुछ नहीं करना, लेकिन ये पोजिशनली स्टॉक है, STOCKS FATAFAT वाले सेक्शन में सबसे पहले हम इसकी और भी एनालिसिस करेंगे कि एक प्राइस चैनल में है और अच्छे वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट की तैयारी कर रहा है। ये चीज़ें तो समझ में आ गई। हम कुछ मूविंग एवरेजेस वगैरह भी कंफर्मेशन लेते हैं। MACD देखेंगे तो देखिए इतना दिन हिस्टोग्राम चार्ट देखें, हिस्टो बार चार्ट जिसको बोलते हैं, ये कंटिन्यू रेड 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 आ रहा था। आज ये फर्स्ट टाइम ऐसा है, आज ये फर्स्ट टाइम ऐसा है जिसमें इसने आज ग्रीन बनाया है, आप देख रहे हैं ना। और उसी तरह से MACD की लाइन सिग्नल लाइन के ऊपर है, चिपका हुआ है, क्रॉस बिलो नहीं किया है, इसलिए अभी मैं फिलहाल इसको पॉजिटिव मान के चल रहा हूँ, ठीक है, पॉजिटिव। अब इस चीज़ों को तो ठीक है कि ये पॉजिटिव तो हो गया, अभी हम RSI भी चेक करेंगे, बिना RSI कैसे कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो यहाँ पे हमने हटा दिया। अभी हम RSI लगा लेंगे। देखिए RSI क्या बता रहा है, RSI बिल्कुल 40 को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। इंपॉर्टेंट 50 का लेवल है, अगर ये 50 को ब्रेक करता है तो और पॉजिटिव मूवमेंट में ये चला जाएगा, ठीक है, क्लियर कट। तो हमारे पास MACD तो पॉजिटिव साइड है, RSI positive होने की कोशिश कर रहा है। अब आप जरा ध्यान से देखिए, मैं मूविंग एवरेज अगर लगाऊं 26 डे का मूविंग एवरेज, तो STOCKS ने आज ये रेड लाइन देख रहे हैं ना, वो 26 डे का मूविंग एवरेज है, इसको STOCKS ने आज ब्रेकआउट किया है ऊपर की साइड में, तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है बिल्कुल ब्रेकआउट किया है। और उसके साथ ही अगर मैं लगा दूं, ये देखिए 50 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग है, तो उसका अगला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है लॉजिकल। उसके बाद मैं लगा दूं 9 डे का मूविंग एवरेज, तो स्टॉक ब्रेक कर चुका है। तो 9 और 26 को तो ये ब्रेक कर गया, और ये जो लास्ट वाली लाइन देख रहे हैं ये 200 DMA का, तो 9 और 26 को तो ये ब्रेक कर गया। तो हमने, हम लोगों ने क्या क्या चेक किया इसमें कि हमारा टेक्निकल चार्ट पे ब्रेकआउट हो रहा है एक अच्छे प्राइस चैनल को, और साथ ही 9 प्लस 26 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को भी ब्रेक कर गया। अब 50 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का अगर प्राइस की बात करें हम लोग, 50 डे का प्राइस वो कितने का आ रहा है, वो आ रहा है 625 रुपए के आसपास का, है ना, 625 का आ रहा है DMA। तो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं, एकदम देखिए ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं लगाना है, नॉर्मल 625 का प्राइस। अब अगर 50 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 625 का आ रहा है, तो इसके बाद अगर हम इसको चेंज करना चाहें, सपोज मैं इसको चेंज कर लेता हूँ और चेंज कर लेते हैं इसको 100 डे का। 100 डे का अगर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की बात करें तो उसका प्राइस आ रहा है 710। मैं राउंड फिगर में 700 ही रखूंगा फिलहाल, चलिए मैं राउंड फिगर में रख लेता हूँ 700, ठीक है, अब इसको मैं कर दिया क्लोज। अब देखिए ये 100 डे का 50 डे के बाद कितना हो गया, 100 डे का, 100 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज क्या आ रहा है, वो आ रहा है 700 के अराउंड। अब 625 और 700 ये हुआ दो, हमारा टारगेट हो जाएगा। अगर लॉजिकल बात करेंगे इसके हिसाब से, इस तीनों के हिसाब से, तो हम पोजीशन बनाएंगे 610 के ऊपर, ठीक है, 610 के ऊपर पोजीशन बनाएंगे। रेंज होगा इसका, बाय का रेंज छः, बाय का रेंज 605 से लेके 610 के बीच में अगर ये स्टॉक मिलता है तो आपको इंट्राडे में पोजीशन बनाना है। लेकिन डिलीवरी लेके जाएंगे जब इसी रेंज पर, इसी रेंज पर सवा तीन बजे के बाद, यानी कि तीन बज के बीस मिनट से लेके तीन बज के पच्चीस मिनट छब्बीस मिनट के बीच में इस स्टॉक, इस प्राइस के ऊपर अगर ट्रेड करता हुआ मिलता है तभी डिलीवरी लेंगे। अगर मान लेता हूँ ये इस पोजीशन पे तो हमने प-, इस लेवल पे पोजीशन बना लिया और ये पहला टारगेट जो अभी मैं टारगेट बताऊंगा वो पहला टारगेट डन हो गया, फिर हम पोजीशन नहीं बनाएंगे, फिर हम इंट्राडे में काट पीट करके प्रॉफिट लेके घर बैठ जाएंगे, फिर हमें नहीं लेना है। हाँ, लेकिन इसी प्राइस के आसपास वो घूमता रहे और टारगेट भी डन ना करे तभी हम पोजीशन बना के जाएंगे, अदरवाइज नहीं। तो हमारा जो बाय का रेंज होगा, मैं यहाँ क्लियर कट लिख देता हूँ, बाय का जो रेंज होगा, बाय हम बनाएंगे पोजीशन 605 से लेके 610 के बीच में, बाइंग लेवल 605 से 610 के बीच का होगा। और स्टॉप लॉस जो लगाएंगे हम लोग, स्टॉप लॉस हम लोग लगाएंगे 580 रुपए का, स्टॉप लॉस होगा 580 का क्लोजिंग बेसिस पे। जब भी बात होगी क्लोजिंग बेसिस की बात होगी, क्लोजिंग बेसिस की, तो हमारा बाइंग लेवल 605 से 610 का होगा, स्टॉप लॉस 580 का लगाएंगे क्लोजिंग बेसिस पे। और हमारा जो टारगेट होगा, पहला टारगेट 625 रुपए का होगा फर्स्ट टारगेट, और सेकेंड टारगेट जो होगा वो हमारा 675 का भी रख सकते हैं, और थर्ड टारगेट आप 700 तक का भी ले सकते हैं। ये तीन टारगेट, पहला टारगेट 625, सेकंड टारगेट 675, तीसरा टारगेट 700 का, ये तीन लेवल आपको टारगेट के मिलेंगे। लेकिन आपको पोजीशन ध्यानपूर्वक जो मैंने अभी बताया बिल्कुल उसके पास में पोजीशन अगर मिलता है तभी बनाइएगा। अगर एक दिन में, पहला ही दिन में फर्स्ट टारगेट डन हो गया तो हम उसको डन हो गया तो प्रॉफिट बुक कर लेंगे, सम प्रॉफिट। लेकिन अगर स्टॉक अब मान लेता हूँ 625 से सीधे आ गया 600 पे, फिर हमें कोई काम नहीं करना, या 610 पे मिल रहा है, हमें कोई काम नहीं करना, हम अगले दिन का वेट करेंगे। जब हमारा ये फर्स्ट टारगेट को ब्रेक करेगा ना, तब हम फिर सेकंड और थर्ड का वेट करेंगे, लेकिन अब हम वहां पे कोई काम नहीं कर सकते। तो याद रखिएगा 605 से 610 के बीच में पोजीशन बनाएंगे, स्टॉप लॉस 580 का लगाएंगे, पहला टारगेट 625, सेकंड टारगेट 675, तीसरा टारगेट 700 का। और ये स्टॉक्स का नाम है BEML, STOCKS FATAFAT वाले सेक्शन में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप भी अपना रिसर्च एनालिसिस कर लीजिए और कुछ अपनी इंपॉर्टेंट फीडबैक देना चाहें तो दे सकते हैं। कल अगर आप लोगों ने कैरियर पॉइंट में पोजीशन बनाया होगा आज सुबह में, तो अच्छा प्रॉफिट आपने बनाया होगा उसमें। मिलता हूं आप नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।